हेलो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे electrochemical cell के बारे में, जो potentiometry B Pharm first sem pharmaceutical analysis में टॉपिक आता है। लास्ट वीडियो में हमने प्रिंसिपल ऑफ पोटेंशियोमेट्री देखा था, उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, एक बार आप देख लेना तो आपको electrochemical cell आसानी से समझ में आ जाएगा। ठीक है, electrochemical cell के दूसरे दो और नाम है, galvanic cell और Voltaic cell। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में आपको क्वेश्चन घुमा के भी पूछ सकते हैं, तो आपको याद रखना है। ठीक है, electrochemical cell जो होता है वो क्या है, एक डिवाइस है जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो इसलिए इस सेल को हम electrochemical cell बोलते हैं। ठीक है, एक डिवाइस है जो केमिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। यहाँ पे दो इलेक्ट्रोड हमारे पास रहता है, एक है रेफरेंस इलेक्ट्रोड और दूसरा है इंडिकेटर इलेक्ट्रोड। ठीक है, अब देखते हैं कंस्ट्रक्शन। तो ये जो electrochemical cell है उसके पास दो सॉल्यूशन रहते हैं, जिंक सल्फेट और कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन हमने एक एग्जांपल लिया है। ठीक है, और यहाँ पे दोनों के दो सॉल्यूशन जो होते हैं वो कनेक्टेड होते हैं सॉल्ट ब्रिज से, और दो इलेक्ट्रोड रहते हैं हमारे पास, एक जिंक इलेक्ट्रोड और एक कॉपर इलेक्ट्रोड जो स्पेसिफिक सॉल्यूशन में डीप किए हुए होते हैं। उसके बाद जो इलेक्ट्रोड कनेक्टेड होते हैं वो एक वोल्टामीटर से कनेक्टेड होते हैं, एक सॉल्यूशन से कनेक्टेड होते हैं, एक और सॉल्ट ब्रिज से कनेक्टेड होते हैं। मैं अभी आपको फिगर में भी वो समझाऊंगी। और ये सारा कनेक्शन की वजह से एक इलेक्ट्रिकल सर्किट फॉर्म होती है। ठीक है, और सॉल्ट ब्रिज जो होता है उसमें हम केसीएल सॉल्यूशन से उसको, उस ट्यूब को फिल करते हैं। तो आप यहाँ पे फिगर में कंस्ट्रक्शन समझ सकते हो। ठीक है, तो मैंने आपको बताया कि एक electrochemical cell है, ठीक है, galvanic cell है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो टाइप के सॉल्यूशन है, जिंक सल्फेट का सॉल्यूशन है और कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन है। ठीक है, और दोनों सॉल्यूशन एक सॉल्ट ब्रिज से कनेक्टेड है और दूसरे एक वोल्टामीटर से कनेक्टेड है। ठीक है, सॉल्ट ब्रिज जो है वो उसकी ट्यूब के एंड में हमने कॉटन प्लग लगाए हुए, क्यों लगाए हुए? क्योंकि सॉल्यूशन का मिक्सिंग ना हो, लेकिन उससे आयन का मूवमेंट हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जिंक का जो इलेक्ट्रोड है वो हमने जिंक सल्फेट के सॉल्यूशन में डीप किया हुआ है और जिंक एक्ट करता है एज अ एनोड। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में हमने कॉपर का इलेक्ट्रोड डीप किया हुआ है और ये कॉपर जो है इलेक्ट्रोड वो एक्ट करता है एज अ कैथोड। ठीक है, तो आपको एक और बात मैं समझा देती हूँ कि ये जो ZN solution, ZN SO four के सॉल्यूशन में हमने जो जिंक इलेक्ट्रोड को डीप किया है वो कैथोड के, वो cathode as a anode work करता है, एक्ट करता है। तो यहाँ पे oxidation होता है। तो जो Zn होता है मेटल, सॉलिड मेटल की पोजीशन में, ठीक है, तो वो क्या करता है, उसका oxidation होता है, तो वो दो इलेक्ट्रॉन को घुमाता है और एक्वायस सॉल्यूशन में कन्वर्ट होकर सॉल्यूशन में यहाँ पे डिसॉल्व हो जाता है। ठीक है, और वो एज ए इलेक्ट्रॉन का पार्ट नहीं रहता है। तो ये जो एनोड दो इलेक्ट्रॉन घुमाते हैं वो इलेक्ट्रॉन ट्रैवल करके जाते हैं कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन के तरफ। तो यहाँ पे जो कॉपर रहता है एक्वायस सॉल्यूशन में, वो इलेक्ट्रॉन की हेल्प से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है और वो कॉपर इलेक्ट्रॉन में कन्वर्ट होता है और वो अब वो अब एक्वायस सॉल्यूशन का पार्ट नहीं रहता है और यहाँ पे reduction होता है, reduction होता है, इसी की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का एक्सेप्टेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एनोड पे oxidation होता है और कैथोड पे reduction होता है। तो जैसे कि मैंने बताया कि Zn एक सॉलिड मेटल रहता है, वो उसके oxidation होने की वजह से वो दो इलेक्ट्रॉन को घुमाता है, ठीक है, लॉस करता है और इसकी वजह से वो सॉल्यूशन में डिसॉल्व हो जाता है। और ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वहाँ पे कॉपर जो सॉल्यूशन में रहता है वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करके इलेक्ट्रोड में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है, और वो अब सॉल्यूशन का पार्ट नहीं रहते हैं। और इस ऐसा होता है, यहाँ पे oxidation है, यहाँ पे reduction होता है, इसकी वजह से Zn जो इलेक्ट्रोड होता है उसकी साइज कम होती जाती है और कॉपर इलेक्ट्रोड की साइज बढ़ती जाती है, ठीक है। तो हम ये देखते हैं कि कौन-कौन से रिएक्शन यहाँ पे होते हैं, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट जो रहता है वो, ठीक है, एनोड से कैथोड की ओर रहता है। यहाँ पे देख सकते हो कि आप एनोड में oxidation होता है और कैथोड में reduction होता है, ठीक है। यहाँ पे हाफ सेल क्रिएशन होता है, oxidation यहाँ पे होता है, इसलिए हम इसको oxidation हाफ रिएक्शन बोलेंगे और यहाँ पे हम reduction हाफ रिएक्शन बोलेंगे। और सॉल्ट ब्रिज जो रहता है वो चार्ज जो रहता है उसको बैलेंस करता है सेल में, ठीक है। तो जैसे कि हम भी हमने देखा कि एनोड पे oxidation होता है, Zn क्या होता है कि वो इलेक्ट्रॉन को लॉस करता है और वो इलेक्ट्रॉन का पार्ट नहीं रहता है, सॉल्यूशन में डिसॉल्व हो जाता है। वैसे ही कैथोड पे क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन oxidation में से आए वो इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करता है और वो सॉल्यूशन का पार्ट नहीं रहता है, उसके बाद वो मेटल में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। ये मैंने आपको जो बताया वो यहीं पे लिखा है, जो हमने फिगर में अभी समझा, ठीक है। सेल रिप्रेजेंटेशन हम इस तरीके से कर सकते हैं, आप देख लीजिए एक बार, oxidation हाफ रिएक्शन और reduction हाफ रिएक्शन, ठीक है। Zn सॉलिड से एक्वायस सॉल्यूशन में डिजोल्व हो जाता है और कॉपर जो होता है एक्वायस सॉल्यूशन में सॉलिड मेटल में कन्वर्ट होता है। ठीक है, तो ये हो गया पूरा electrochemical cell.